थाले मूंट खरब कर लिया और जल्दी करो मुझे पताएग्य आप लोग नहीं करते वीडियो देखते हो लेगिन सब्सक्राइब नहीं करते हिलाल करल करने इसे दबाओ जल्दी दबाओ हेलो दोस्तों मैं फिस स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल अजू पहड़ी में तो आप लोगों को सबसे पहले प्यार भरा नमस्ते सो शुरू करते हैं आज का ब्लोग हम ब्लोग शुरू करने से पहले मैं बता दू कि मैं जाने बाला हूँ अज अपने गाउं क क्योंकि गओं में है एक शोटा सा फंक्शन तो चलिए चल देंगा इस फ्याओं बंपबम तभाम बंपबाम वने वने की बहूंश वने की बहूंश अखियक अहदा हुं तो अभी हम पहुंच चुके हैं भराडी तो हमें जहां पर अभी जाना है वहां से यहां का डिस्टेंस होगा करीब पांच किलो मिटर का तो मतलब गाड़ी के इलावा हमारे को पैदल भी चल के जाना पड़ेगा थोड़ी सी चढ़ाई हो गयर भी चड़नी पड़ेगी चलिए बढ़ते हैं दोस्तों अभी हम पहुंच चुके हैं कुटी वह सामने जो दिख रहे गाओं यही है कुटी यहां का और यहां से उपर क कि तरफ हमको गाड़ी लगा के पैदल जाना पड़ेगा तो चलिए बढ़ते हैं दोस्तों वीडियो के आगे तो फाइनले हम पहुंच गे कुटी और अब भी बस थोड़े की रास्ते के आगे हम मंदिर में भी पहुंच आएंगे यह हमारे साथ राहुल जी है और पीछे अपने भाई चारे के लोग चल रहे हैं तो यह आ रहे हैं गोल सरकल सरकल लगाते हैं चलते जाओ लाइक ब्लो मेरे चैनल को सबसेड़ी कर दो हां-क की लुकेशन की बात कि जाये तो अच्छी है काफी हर्याली है यह पर यह नीचे सारा गेहु है लगाया हुए लोगों ने與 य्य वह रास्ता जहां से हमारे में नीचे से हम लूड़ से अभी वह सामने और तो बढ़ते हैं आगे तो फानिली हम अपनी मंजील के पास पहुंच चुके हैं वो देखिए सामने वो रहा मंदीर और ये हमारे दोस्तों और ये वो काफी दूर है इतना दूर भी नहीं है लेकिन फिर भी बहुत दिनों बाद चड़ाई चड़ाऊ इसलिए थोड़ा सा ज्यादा लगा तो काफी है अची जगह ये बहुत बड़ी है अभी आपको मंदीर कर दो और है ऐकर अबमें फोड़ी हों फोड़ी ए पूजा तो हाँ कातेंगे वह थो बक्रा बगैरा काटके तो फिर हम बापिस जाएंगे अपने घर तो तो बताइए यहां पर कैसी लगी आपको जगा कैसी लगी तो इनका कहना है कि यहां पर जगा काफी अच्छी है मंदिर भी काफी खुबसूरत है जगा पर उच्छी हाइट पर है यह देखे पीछे का व्यू तो काफी अच्छा है और यह नीचे यहां पर जंगल है यहां से लेकिन पता नहीं हमारे को में मैं बारे में जानकारी नहीं है तो जंगल कोफा है District काफ स Nous शाइद यहां से रास्ता जाता होगा लेकिन हमें इसके बारे में कुछ जानकारी नहीं है तो अभी जैसे ही बक्रा कटेगा तो हम आपको दिखाएंगे माता जी को कैसे बक्रे को चड़ाया जाता है क्या क्या होता है तो चलिए चलते हैं फाइले हम पहुंचुके हैं आपनी गाडियों के पास आपनी बोल दो मेरे चाचु के यूट्यूब यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो वाव